जहाँ पर हमें लगता ये है कि मनोविज्ञान की सीमा मिलती है, बंधती है, रुकती है, साहित्यकार उस सीमा के परे भी चला जाता है क्योंकि उसको विधि की कोई बाध्यता नहीं है, वह विधि के नियमों से बंधा हुआ नहीं है। क्योंकि मनोविज्ञान में ढेर सारी समस्याएँ इसलिए भी हैं और जहां जहां मनोवैज्ञानिकों ने विधि के बंधन से अपने आप को मुक्त किया, उसको चुनौती दी है, वहीं पर नई नई जानकारी आई है, वहीं पर नया नया तरह की समझ बनी है और वो समझ ने बहुत जबरदस्त सार्वभौमिक रूप से अपील किया है लोगों को, उसको ये माना है। आ, मैं यहाँ पर थोड़ा रुकना चाहता हूँ। हेलो, हाँ आदित्य जी, मैं आ, क्लास में वेबिनार मैं करता हूँ। जो अभी आ, मैं यहाँ विराम ले रहा हूँ, मैं आ, समझ रहा हूँ कि ये जो गति है, क्योंकि गति में चूंकि आप उपलब्ध नहीं है ऑडियंस में, तो आप मुझे बताएं कि चीजें ठीक चल रही हैं, सुनाई दे रहा है, समझ में आ रहा है या?
बिल्कुल सर, सुनाई दे रहा है और सब कुछ समझ में आ रहा है सर।
सर जी सर बिल्कुल।
आप आप सर बोलते रहे सर, बाद में लोग क्वेश्चन भी लिख रहे हैं, हम उस क्वेश्चन को आपके सामने लेकर भी आएंगे। बिल्कुल सही चल रहा है सर।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
हम्म।
आ, जैसे कि आ, साहित्यकार या साहित्य में भावना के आ, या भावनाओं की या मनुष्य की आ, जो दूसरे तरह की चिंताएं हैं उसके बारे में लेकर के लिखा जाता है बहुत सरस और अच्छे ढंग से। यहाँ पर मनोविज्ञान का, का, का जो सिद्धांत है उनको ध्यान देने की बात यह है, मनोविज्ञान के जो विकासवादी सिद्धांत हैं वो कहते हैं कि मनुष्य की भावनाएं स्वतः स्फूर्त होती हैं। अगर कोई फीलिंग या कोई इमोशन या कोई संवेग हमारे अंदर घटित होता है तो वह बहुत स्वाभाविक और नैसर्गिक रूप से घटित होता है, चाहे वो क्रोध का संवेग हो, चाहे वो प्रेम का हो, चाहे वो घृणा का हो, चाहे वो कुंठा का हो, किसी भी तरह का जो संवेग है वो हमारी पूरी मनोवैज्ञानिक जो बनावट है उस मनोवैज्ञानिक बनावट में बहुत सरल सहज ढंग से घटित होता है। सिर्फ जहाँ डिफरेंस आता ये है, जहाँ आपकी शिक्षा, आपकी ट्रेनिंग, आपके संस्कार और दूसरी सारी चीजों का का प्रभाव आता है, वो ये है कि आप इस उपजे हुए भावनाओं को, इस उपजे हुए संवेग का करना क्या चाहते हैं।
आप उसको नियंत्रित कैसे करना चाहते हैं, उसको अभिव्यक्त कैसे करना चाहते हैं, एक अभिव्यक्ति का तरीका वो आपकी समाज से, आपकी संस्कृति से और आपके तमाम दूसरे तरह के मानकों से वो तय होता है। लेकिन उस भाव का घटित होना, प्रेम का, घृणा का, विषाद का, पीड़ा का, क्रोध का घटित होना वो आपकी स्वाभाविक है और इसमें जो सबसे प्रमुख भाव है, सबसे जो प्राइमल संवेग है, उस प्राइमल संवेग को मानते हैं कि भय का भाव है। मनुष्य में भय का भाव सबसे प्राइमल है और सबसे पहले घटित होता है क्योंकि विकासवादी मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि हमारी चेतना के विकास में भय ने बहुत महत्वपूर्ण जगह बनाई हुई है। और आज के संदर्भ में अगर आप देखें, वर्तमान संदर्भ में तो भय से बड़ा व्यापार ही कुछ नहीं है। राजनीतिक जीवन में देख लें, राजनीतिक जीवन पूरी तरह से भय के व्यापार पर आधारित है। आपको भय दिखाना और भय से निवारण का रास्ता दिखाना। विज्ञापन की दुनिया आप देख लें, विज्ञापन की दुनिया भी भय के भाव पर टिकी हुई है कि आप अमुक चीज का प्रयोग नहीं करते हैं तो आपको ये हानि हो जाएगी, आप अमुक चीज का प्रयोग ये नहीं करते हैं तो आपकी ये हानि हो जाएगी। तो बाजार की संस्था आप देख लीजिए, उसकी बुनियाद में भय है। आप राजनीति की संस्था देख लीजिए, उसके बुनियाद में भय है। आप धर्म की संस्था देख लीजिए, धर्म की संस्था के बुनियाद में भी भय है। और ये भय का जो व्यापार है, ये बेसिकली एक तरह का मनोवैज्ञानिक व्यापार है। और इस, हालाँकि उम्मीद ये थी कि जैसे जैसे हम विकसित होते जाएँगे, हमारी भय का अनुभव कम होता जाएगा और हम ज्यादा भय विहीन समाज की तरफ जाएँगे। और इसके बारे में इतिहासकारों ने भी कल्पना की है और मनोवैज्ञानिकों ने भी कल्पना की। लेकिन क्या ऐसा हो पाया कि जितनी संस्थाएँ हैं, संस्थाओं का निर्माण क्या भय को उत्पन्न करने के लिए, भय के निवारण करने के उपकरणों के रूप में हुआ है? भय तो एक स्वाभाविक, कुछ भी अगर हो जाता है तो भय हो जाएगा, आपने ये किया तो ये जो भय का पूरा का पूरा एक, इसके ऊपर मेरा एक लेख भी प्रकाशित है और उस लेख को लेकर के काफी लोगों ने बहुत उत्सुकता बताई है कि ये तो बहुत ही बढ़िया है। भय और सपने के बीच में, एक तरह के भय और भय से मुक्ति के सपने, इन दोनों के बीच में हमारा समूचा विमर्श पूरे जीवन का, राजनीतिक विमर्श हो, बाजार का विमर्श हो, हमारे पारिवारिक सुरक्षाओं के विमर्श हो, ये सारे के सारे विमर्श इसी दोनों के बीच में चलते हैं। मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि भय के भाव का, जैसे कि अभी बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं वर्तमान संदर्भ में कि हमें इन्फेक्शन हो गया, इसका भय है, या संक्रमण हो जाने का भय है। भय का भाव घटित होने पर यह एहसास जगाता है कि इस बात को हम समझें कि भय क्यों हो रहा है।
और भय के होने को अगर ठीक से समझते हैं, हर हर भय कुछ न हद तक सम्मान के काबिल होता है कि हम उसकी थोड़ी रिस्पेक्ट करें कि ये भय ठीक है कि नहीं है, इस भय का हम कर क्या सकते हैं। तो ये मनोवैज्ञानिकों ने इस बात को बहुत अच्छे से लिखा है, बहुत गहराई से इसको समझने का प्रयास किया गया, जिसको साइकोलॉजी ऑफ फियर भी कहते हैं। अब साहित्यकार इस इस बात को कैसे डील करता और कैसे समझाता है, ये आ, आप ध्यान से देखें। इसके पहले वाला जो सुनील जी का वक्तव्य था उसमें भी ये था कि किस तरह के भय का अनुभव किया जा रहा है। तो अब ये सवाल उठने लगा है, साहित्यकारों की तरफ से भी उठने लगा है, मनोवैज्ञानिकों की तरफ से भी उठने लगा है कि भय पर केंद्रित समाज का निर्माण क्या स्वस्थ समाज का निर्माण करता है या भय के भाव से उत्पन्न समाज जो है वह जैसे अभी जितना कंट्रोल करने का प्रयास किया गया है वर्तमान संदर्भ में भी, उसकी सारी की सारी जमीन जो है वो फियर पर आधारित है, भय के ऊपर आधारित है। और भय का भाव कितना प्रबल होता है ये आप सभी जानते हैं और सभी अनुभव करते हैं। जैसे कि अगर आप कुछ तरह के उदाहरण साहित्य से अब हम ले लें मनोविज्ञान की इस पृष्ठभूमि के बाद, तो जो साहित्य के उदाहरणों में जो मेरे अध्ययनों में चीज़ें आई हुई हैं साहित्य की, उसमें आप चाहे जैनेन्द्र कुमार को ले लें या आप अज्ञेय को ले लें या कमलेश्वर, जो जो साहित्य की विधाएँ हैं उसको अगर आप ले लें तो आप ये पाएंगे कि यहाँ भी मनुष्य की चेतना को पुष्ट करने के लिए, मनुष्य की चेतना को उदात्त करने के लिए, सबलाइम करने के लिए कितने तरह के पात्रों के माध्यम से जो है वो प्रकार वो किए गए हैं। जैसे कंसिस्टेंटली आप एक थीम देखें, जैसे अज्ञेय का लेखन देखें और जो लोग अज्ञेय को साहित्य में पढ़े हुए हैं वो लोग जानते हैं, या जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है उसने कहा था, जो मैंने हाई स्कूल के दिनों में पढ़ी थी। उस कहानी में लहना सिंह जो है वो प्रेम का अनुभव, या जो अज्ञेय के पात्र हैं वो प्रेम का अनुभव युद्ध की स्थिति में करते हैं। तो ये मनोवैज्ञानिक होने के नाते मुझे समझ में आता है कि युद्ध की जो पृष्ठभूमि है वह पृष्ठभूमि अपने अंदर जो वंचित भाव है प्रेम का, अगर उसकी उद्दीपना, उसका उसकी उत्तेजना या उसका ख्याल, उसकी समझ या उसकी लालसा अगर पैदा करती है तो ये बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि मनुष्य का मन मूलतः दुविधाओं में बटा हुआ मन है, जिसको हम कहते हैं बाइपोलर, दो ध्रुवों के बीच में चलने वाला मन है, और इन्हीं दो ध्रुवों के बीच में ही आ, हम चलते रहते हैं। जैसे कि आ, सुख के बिना दुख नहीं समझा जा सकता है स्याह के बिना सफ़ेद नहीं समझा जा सकता है, घृणा के बगैर प्रेम नहीं समझा जा सकता है और काले के बगैर सफ़ेद नहीं समझा जा सकता है। ये आ, सारे जो बाइपोलर द्विधारी जो हमारे एडजेक्टिव्स हैं इन्हीं के बीच में चलता रहता है और तो युद्ध और प्रेम तो ये दोनों चलता रहता है। चाहे वो शेखर एक जीवनी आप देख लें या नदी के द्वीप देख लें अज्ञेय के जो लेखन है या चंद्र शर्मा की कहानी लहना सिंह लहना सिंह की है, उसने कहा था। उसी तरह से जो दूसरे साहित्यिक उपन्यास हैं, साहित्य का अपना एक लालित्य है, उसकी अपनी एक अपील है। मनोविज्ञान की समस्या ये है कि उसको साक्ष्य और प्रमाण चाहिए। साक्ष्य और प्रमाण की तलाश कितनी दफ़ा मनोविज्ञान को मैंने महसूस किया है कि जीवन स्पंदन, उसमें जो धड़कन होनी चाहिए ज़िंदगी की, उसको होने से रोक लेती है, उसमें बाधा पहुंचाती है, जबकि साहित्यकार के पास इतनी सुविधा है कि वह साक्ष्य की तलाश के लिए या साक्ष्य की चिंता में बहुत परेशान नहीं है। वो अपनी बात को कह देता है और उसकी बात आपके मन को छूती है तो उसके व्यक्ति से समक्ष की यात्रा वहीं से प्रारंभ हो जाती है। और इस बात का जो बहुत अच्छे अच्छे सवाल आ रहे हैं, मैं थोड़ी देर में पाँच सात मिनट के बाद इन प्रश्नों को लूँगा। जो बात बार बार इसके बीच में आती है कि जैसे महाभारत में देख लीजिए, जो गीता का पूरा ज्ञान है वो युद्ध स्थल में दिया हुआ है। तो ये जो उदात्तीकरण है, सब्लिमेशन है, ये युद्ध की स्थिति में ही आध्यात्म समझ में आता है। पीड़ा के क्षणों में ही जो है वो मन ऊपर की तरफ़ अग्रसर होता है, ऊपर जाने की तरफ़ तत्पर होता है। तो ये स्थितियाँ पाने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं, सामान्य स्थिति में हम इसकी तरफ़ क्यों नहीं जा पाते हैं, ये मनोवैज्ञानिकों का विषय है। शायद मन का उद्दीपन उस तरह से नहीं होता है, इसलिए हम उस चीज़ को समझ में समझ नहीं पाते हैं। साहित्यकार के साथ जो सुविधा है, जो उसके साथ चिंता है, जैसे कि आप जैनेन्द्र कुमार के जो तीनों बड़े उपन्यास हैं, जो सोच लीजिए तीस के दशक में लिखे गए और जहाँ उन्होंने स्त्री का जो संघर्ष है और सारी सामान्य स्थितियों की स्त्रियाँ असामान्य मन की हैं, ये कई बातें बताता है कि शायद।
साहित्य होने और नहीं होने के बीच में, जिया और जिए जाने की चाह के बीच में जो घटित हो रहा है, वहीं शायद कविता के बारे में तो परिभाषा दी जाती है कि कहे और अनकहे के बीच में जो चलता रहता है, वही शायद कविता है। और साहित्य भी उसी तरह से है। मनोविज्ञान इस विषय को पकड़ने की अब कोशिश कर रहा है कि हम कैसे कहे और अनकहे, जिए और अनजिए, जो जीना चाहते हैं, जो जीने का सपना है, हर एक के पास ढेर सारा ऐसा है जो जीना चाहता है पर जिया नहीं गया है। और शायद मोटिवेशन भी वहीं पर निहित होता है जिसको हम प्रेरणा कहते हैं। नए अर्थ की तलाश भी उसी जिए और अनजिए के बीच में चलती रहती है और साहित्य भी वहीं पर चलता रहता है। और इसलिए ये महत्वपूर्ण ये है कि साक्ष्य तो मनोविज्ञान तलाश करे ही और मनोविज्ञान के तमाम गोष्ठियों में भी मैं बात कहता हूँ कि कभी-कभी साक्ष्य की चिंता साक्ष्य के परे जाकर भी हो सकती है और वहाँ पर मनोविज्ञान और साहित्य एक साथ मिलते हुए दिखाई पड़ेंगे। जैसे कि मनोविश्लेषण में माना जाता है कि वह सुख मनुष्य के मन की पहली जो है, पहला उसका झुकाव सुख की तरफ़। फिर दूसरा जो आता है वो कहता है कि नहीं, मनुष्य का मन रियलिटी के यथार्थ से भी, और यथार्थवादी साहित्य, यथार्थवादी चिंतन, यथार्थवादी कविताएँ ढेर सारा कही गई हैं, सुखवादी कविताएँ भी कही गई हैं। लेकिन तीसरी बात जो है मानता है मनोविज्ञान की जो महाविमर्श है, ग्रैंड नैरेटिव जिसको कहते हैं, और ये जो प्रेम का और जो रियलिटी का यथार्थ का, जो सुख का और यथार्थ का पूरा का पूरा जो अंतर्द्वंद है वो एक महाविमर्श के बीच में, ग्रैंड नैरेटिव के बीच में। तो एक तो हमारा हो गया कि ये प्लेजर का प्रिंसिपल है, सुख का सिद्धांत है जिससे हम संचालित हैं, मन ये करना चाहता है, पहला ये। दूसरा ये कि रियलिटी हमारी ऐसी है, रियलिटी का परसेप्शन यथार्थ का। और तीसरा जो है इस सुख और यथार्थ के बीच में जो महाविमर्श है कि ठीक क्या है, उचित क्या है, अनुचित क्या है, क्या सत्य के बीच में या अभी तक हमारी परंपरा कैसी है, हमारे संस्कार कैसे हैं, इन प्रिय जिसको कहा जाता है मल्टी लेयर्ड, ये जो स्तर हैं, विभिन्न स्तरों के बीच में हमारा मन जो है वो झूलता रहता है और इसकी इसकी व्याख्या और इसका विश्लेषण बहुत अलग-अलग तरह से अलग-अलग लोगों ने किया है। अब इसको भी साहित्यकारों ने देखने का प्रयास किया है, चाहे आप कमलेश्वर के उपन्यास देख लें या मोहन राकेश के, जो एग्जिस्टेंशियल और अस्तित्ववादी परंपरा से ज़्यादा प्रभावित चिंतन थे, या अज्ञेय के या दूसरे सारे साहित्यकारों के। तो ये जो मन की बनावट है या मन की जो कल्पना है और इसके जो अपने अलग शेड्स हैं, ये अपने अभिव्यक्ति के स्तर पर कैसे जाते हैं और जीने के स्तर पर कैसे जाते हैं, और समाज की जो बनी हुई तमाम तरह की संस्थाएँ हैं, परिपाटियाँ हैं, वह उनको कैसे अवदमित करती हैं या कितना लिबरेट करती हैं, कितना उसको मुक्ति का एहसास देती हैं, इन्हीं सारी चीज़ों के बीच में साहित्य भी चलता रहता है और मनोविज्ञान भी चलता रहता है। मैं आ, कुछ अच्छे सवाल आ रहे हैं तो आ, मैं उन सवालों के इर्द गिर्द फिर आ, चलने की कोशिश करूँगा। आलोक जी कुछ प्रश्न हैं?
जी सर बहुत सारे प्रश्न हैं।
हम्म।
मैं प्रश्न पढ़ूं क्या मधु मैम?
हाँ आप पढ़िए पढ़िए आलोक जी।
पहला प्रश्न सर आ, शोभना झा हैं वे लिख रही हैं कि साहित्य समाज का दर्पण है
हाँ हाँ। हम्म।
तो क्या मनोविज्ञान समाज का प्रतिबिंब है? आप क्या विचार रखते हैं?
अच्छा। देखिए साहित्य समाज का दर्पण ज़रूर है पर ये दर्पण पूरी तरह से जिसको कहा जाए दोष मुक्त या जिसको कहा जाता है कि बायस फ्री नहीं है। अच्छा दर्पण तो वो होता है जो अपनी तरफ़ से कोई चित्र ऐड नहीं करता है, अपनी तरफ़ से कोई बिंब उसमें जोड़ता नहीं है। अच्छा दर्पण वो है कि जो है ठीक उसी तरह से बिना किसी विरूपता के, बिना किसी कंटामिनेशन के, बिना किसी संक्रमण के उस प्रतिबिंब को वैसे ही प्रदर्शित कर देता है। लेकिन मनोविज्ञान ये मानता है कि देखने वाला के पास भी एक व्यक्तित्व है और जो दर्पण है उसके पास भी एक व्यक्तित्व है। तो जो सही चित्र है, जो सही प्रतिबिंब है, वह देखने वाले और जो प्रतिबिंबित है उसके बीच दोनों के अंतर क्रिया के ऊपर आधारित होता है। तो साहित्य समाज का दर्पण ज़रूर है, प्रतिबिंबित उसको करता है, लेकिन वह प्रतिबिंबन किसी न किसी विचारधारा से, किसी न किसी विचार शैली से या किसी न किसी प्रकार के झुकाव से वो संचालित होता है। मनोविज्ञान की कोशिश ये रहती है कि वह प्रतिबिंब झुकाव मुक्त हो, वह प्रतिबिंब बिल्कुल खरा हो, सच्चा हो। आ, लेकिन वहाँ भी ये चीज संभव नहीं हो पाती है, क्योंकि फिर वो देखता है कि जो प्रतिबिंब है वह देश काल और पात्र की जो विभिन्न विशेषताएँ हैं उन विशेषताओं के द्वारा उसके अर्थ की रचना निर्धारित होती है। तो वो कॉन्टेक्चुअलाइज होता है, संदर्भित होता है। तो साहित्य समाज का दर्पण है, पर यह दर्पण देश काल और पात्र के अनुरूप अपने चित्र को प्रतिबिंबित करने में अलग अलग भूमिकाएँ निभाता है।
एक बार आप अपना भय वाला आर्टिकल बता दीजिए, लोग बार बार पूछ रहे हैं कि सर आपका भय पर आपका कौन सा आर्टिकल है?
अच्छा। आ, एक जर्नल हिंदी में निकलता है जर्नल, चूंकि ये डिमांड किया था लोगों ने, मानविकी करके।
बोल दो ना।
ये 2016 2017 या 18 में आया। मैं डिटेल एग्जैक्ट आपको भेज दूँगा आलोक जी।
ठीक है, मैं फिर मैं शेयर कर लूँगा।
मैं हाँ मैं हाँ वो आर्टिकल कॉपी भी अगर मिल जाती है तो मैं भेज दूँगा तो वो शेयर कर सकते हैं आप।
सर, एक सवाल ज्योति सिदाना का है, ये पूछ रहे हैं कि सर आज क्यों भय का मनोवैज्ञानिक इतना हावी है कि लोगों में विशेष रूप से युवाओं में आक्रामकता, क्रोध, हिंसा, निराशा के मूल्य बढ़ते जा रहे हैं, मूल्य बढ़ते जा रहे हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
इसके लिए कौन जिम्मेदार है, परिवार, राज्य, शिक्षा या समाज?
हम्म। हम्म। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत सामयिक प्रश्न है ये। और इस प्रश्न की कोई बहुत स्पष्ट व्याख्या मेरे मन में है, कुछ प्रयास मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हमारे ख्याल है कि कलेक्टिव सोचने की ज़रूरत है। हमने हुआ ये कि व्यक्ति के पोषण के लिए जितनी संस्थाएँ निर्मित की हैं, चाहे वो परिवार की संस्था हो, चाहे वो शिक्षा की संस्था हो, न्याय की संस्था हो, राजनीति की संस्था हो, इन सारी संस्थाओं ने अपनी बुनियाद में भय बना रखा है। माँ जब बच्चे को बड़ा करती है तो कहती है कि पढ़ेगा नहीं तो करेगा क्या, नौकरी कहाँ इसको मिलेगी। तो वो भविष्य का ऐसा भय दिखा करके उसको बड़ा कर रही है कि वो सब कुछ भय की बुनियाद पर आधारित है। अगर आप अनुशासितबद्ध संस्थाएँ आपको दे रही हैं तो भय का भाव दिखाती हैं। भय से मुक्ति का एहसास सिर्फ़ जो है वो आध्यात्मिक लोग कर रहे हैं, वो भी भय दिखा करके कर रहे हैं। तो समाज की जितनी संस्थाएँ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अवदमन की तरफ़ हैं, वो किसी चीज़ को लिबरेट नहीं करती हैं, विमुक्ति का एहसास नहीं देती हैं। जैसे उदाहरण के लिए देख लीजिए शिक्षा की जो संस्था है, शिक्षा की संस्था में तो ये प्रॉमिस थी ना, सा विद्या है विमुक्त है, कि जिसको विद्या प्राप्त हो जाएगी उसको मुक्ति का एहसास होगा। लेकिन विद्या प्राप्त होने से चिंता का एहसास ज़्यादा होने लगा है और सुरक्षा का एहसास ज़्यादा होने लगा है। तो सबसे पहले जो संस्थाएँ हैं, चाहे जितनी भी संस्थाएँ हैं, परिवार की हों, समाज की हों, रिश्तों की हों, न्याय की हों, राजनीति की हों, शिक्षा की हों, जितनी भी संस्थाएँ हमने अपने चारों तरफ़ खड़ा की हैं, इस भ्रम में कि सुरक्षा की संस्थाएँ हैं, पर इन सुरक्षा की संस्थाओं के मूल में भय की ही अवधारणा है।
है। आ,
साधारण बातों में बात ये कह लें तो ये संस्थाएँ जो हैं वो हमारे अंदर अवदमन ज़्यादा करती हैं और मुक्ति का एहसास कम देती हैं। वो नौकरी की संस्था क्यों ना हो, सोच लीजिए आप नौकरी के बारे में।
एक सवाल और है, भवानी सिंह जी हैं शिमला से, वे वे पूछना चाह रहे हैं कि सर कोरोना काल में भय से मुक्त होने के लिए लोग साहित्य पढ़ रहे हैं और अवसाद और तनाव से मुक्त भी हुए हैं, इस पर सर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
जी। जी। हम्म। हम्म।
देखिए साहित्य ये सही है कि आ, पढ़ना आ, मन को अच्छी खुराक देने जैसा है। तो हम शरीर को स्वस्थ रखने के लिए तो स्वास्थ्य विटामिन की बड़ी कॉन्शियसनेस है हमारे अंदर, बैलेंस डाइट की बहुत कॉन्शियसनेस है तमाम तरह की, लेकिन मन को स्वस्थ रखने के लिए हम उसको क्या फ़ीड कर रहे हैं? हम वही तमाम तरह के न्यूज़ चैनल, सोशल मीडिया देख रहे हैं या कोई बहुत फ्रेश तरह का साहित्य पढ़ रहे हैं। तो जब आप साहित्य पढ़ते हैं तो साहित्य जिस व्यक्ति की भी रचना हो या जिस लेखक की भी रचना हो, वह आपको व्यक्ति से समष्टि तक की यात्रा कराती है। जब तक आप नहीं पढ़ते हैं तब तक आप विराट रूप में या बड़े रूप में क्या हो रहा है, तो जिसको हम कहते हैं कि आपका सेल्फ एक्सपैंड हो रहा है, आप स्वयं विस्तृत होते हैं जब आप साहित्य पढ़ते हैं, और खुद का विस्तार होना या खुद को बढ़ते हुए देखना बहुत सुखद अनुभव है। ये अपने आप को विस्तृत होते देखना, अपने परिवार को फलने फूलने जैसा देखने जैसा एहसास होता है, और इसीलिए अच्छा साहित्य बहुत हीलिंग इफ़ेक्ट देता है, अच्छा संवाद बहुत हीलिंग का एक्सपीरियंस कराता है। और ये आपको चूँकि ये बताता है कि सिर्फ़ मेरी समस्या नहीं है, ऐसी समस्याओं से लोग पहले भी गुजरे हैं और ऐसी समस्या आज भी बहुत सारे लोग अनुभव कर रहे हैं, तो मैं अकेले नहीं हूँ इस समस्या को डील करने में, मेरे साथ और भी बहुत सारे लोग हैं। तो बहुत सारे लोगों का साथ होने का एहसास मन के स्तर पर, चिंतन के स्तर पर आपको सुरक्षा के घेरे में ले जाता है, और इसीलिए अवसाद से या तनाव से या दूसरे तरह की मानसिक समस्याओं से हमें निजात पाने में सुविधा होती है।
सर एक सवाल और है,
हाँ।
ये जेएमसी से डॉक्टर अनुपमा श्रीवास्तव हैं, कोई पूछ रहे हैं कि सर सुख और आनंद में क्या अंतर है, क्या मनोविज्ञान इसे अलग अलग भावों के रूप में देखता है क्या?
जी। प्लेजर और एक्सटेसी हम लोग बहुत हार्ड कोर कोई सीमा रेखा तो नहीं है इन दोनों परिभाषाओं के बीच में, ये दोनों स्थितियों की अवस्थाएँ होती हैं। सुख को जनरली माना ये जाता है कि जिससे आप आप जिसको प्लेजर जिसको कहते हैं, तो वो जो आपके सुख को जो परिभाषित किया गया है वो वर्ल्डली प्लेजर जिसको कहते हैं, या जो कहते हैं कि जो आपके अपने इंद्रिया अनुभव सुख हैं, आँख का सुख, कान का सुख, सुंदर शब्द सुनने का सुख, अच्छा भोजन करने का सुख, और जो आनंद है वो मन की अवस्था है, जो हैप्पीनेस है।
अरे अरे
तो अच्छा भोजन करके अगर आपका मन, आप वो लगेगा आप थोड़ी देर के लिए, तो सुख सुख की एक परिभाषा ये भी दी गई है। कुछ आध्यात्मिक लोग सुख को दूसरे रूप में देखते हैं। और गीता में तो कहा कि दुखे सुखे समय कृत्वा लाभो लाभे जया जम, सुख में दुख में। तो जो इंद्रियानुभव प्लेजर है, उसको सुख की परिभाषा में देते हैं और जो मन के ऊपर टिकता है, जो मन की वृत्तियों से संचालित होता है, उसको आनंद की तरफ़ लेते हैं। हालाँकि मैं मानता हूँ कि ये कोई बहुत हार्ड कोर और बहुत सुलझी हुई ऐसी परिभाषा नहीं है जो सब जगह बराबर रूप से लागू हो सके।
सर एक सवाल और है सुनील चौहान जी का।
जी।
सब, सर सवाल तो हमारे पास 112 हैं, क्योंकि हम 112 112 सवाल तो नहीं ले सकते और सब लोग बहुत कह रहे हैं कि बहुत बढ़िया सर ने बोला है, मेरे मन में जिज्ञासाएँ बहुत ज्यादा है, कुछ पूछना चाहते हैं, लेकिन सर सबका हम सवाल नहीं ले सकते।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो एक सवाल है संगमनेर से सुनील चौहान जी का, मन और हृदय जो शरीर में अदृश्य रूप में स्थान निर्धारित किए गए हैं, आप उसे कहाँ तक उचित मानते हैं?
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मन और हृदय को शरीर में अदृश्य रूप से स्थान निर्धारित किए गए हैं, आप उसे कहाँ तक उचित मानते हैं सर?
हम्म। हम्म। देखिए ये बहुत अभी तात्कालिक जो विमर्श चल रहा है मनोविज्ञान में कि मन की सीट कहाँ पर है। हृदय को तो मान लीजिए हार्ट से लोग जोड़ लेते हैं या साहित्यकार उसको भावना से जोड़ते हैं कि आप माइंड से या लॉजिक से चलते हैं, तर्क से और भावना से। और इसके ऊपर बहुत सारे विश्लेषण किए गए हैं कि भावना प्रधान व्यक्ति होता है या जो है तर्क प्रधान व्यक्ति होता है। वो अपनी बुद्धि के बल से शासन कर रहा है तो बुद्धि की सीट ब्रेन और इमोशन की सीट हार्ट मानी गई है कि जब आप खुश होते हैं तो आपका हार्ट एक अलग तरह से केमिकल रिलीज़ करता है और वो आपकी ब्लड स्ट्रीम में बहुत पोषित केमिकल से हार्मोन्स रिलीज़ करता है और वो आपके पूरे बॉडी को रिपेयर करते हैं। तो ये पॉजिटिव, नेगेटिव होता है तो वो हर्टिंग हार्मोन्स रिलीज़ करता है और उसको ये करते हैं। ये जो बुद्धि और भाव का जो झगड़ा है, ये साहित्य में बहुत अच्छे तरह से इसका वर्णन किया गया है और इसको कई जगह लिखा है लोगों ने और आगे को मैं यहाँ कोट करना चाहूँगा। बड़ा इंटरेस्टिंग उनका एक ये है कि ये जहाँ वो विवेचन करते हैं कि फैक्ट और ट्रूथ में, तथ्य और सत्य में क्या फ़र्क है। इसके बाद मैं भाव और तर्क पे आता हूँ। तथ्य और सत्य में क्या फ़र्क है? साहित्यकार बड़ी आसानी से बात कह देता है और ये बात अभी देखिए मेरे मन में टिकी हुई है। वो कहता है कि किसी भी तथ्य से अतिशय भावनात्मक लगाव आपका सत्य है। ये अज्ञेय को कोट कर रहा हूँ मैं।
किसी भी तथ्य से, किसी भी फैक्ट से, किसी भी घटना से या आपके किसी प्रत्यक्षीकरण से अगर आपका अतिशय भावनात्मक लगाव हो गया है तो वह आपका सत्य है, सत्य निजी है, सब्जेक्टिव है। और जब आप उस सत्य को वस्तुनिष्ठ सत्य बनाने चलते हैं, यहीं से मतभेदों का झगड़ा शुरू होता है। तो बुद्धि और विवेक में वो कहते हैं कि बुद्धि या भाव या तर्क और बुद्धि के बीच में अगर झगड़ा होगा तो भावना बहुत पहले पराजित हो जाएगी, क्योंकि भावना महसूस करने की चीज़ है तो बहुत ही शांत, सरल और छुपी हुई रहती है, जबकि बुद्धि बहुत उदात और उदंड होती है। और आप लोग भी महसूस करते होंगे इसको प्रतिदिन के जीवन में कि अगर कहीं पर बातचीत चल रही हो और आपके पास बुद्धि है और एक दूसरा तर्क उभर रहा है तो वो बुद्धि आपको चैन से रहने नहीं देगी, वो आपको बेचैन करेगी। लाख अपने आप को समझाइए कि यहाँ बोलना नहीं है, पर आप बोले बगैर मानेंगे नहीं, क्योंकि वहाँ पे भावना और बुद्धि दोनों के बीच में हो गया है। तो ये जो डिबेट कह रहे हैं कि तीन तरह से मनोविज्ञान में इसको देखा गया है कि एक तो मन आपका जो है वो चेतन मन है, जो जहाँ तर्क का, जहाँ संवाद का, जहाँ भाषा का तमाम तरह का सीट है, और दूसरा है आपका अवचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड। और सबकॉन्शियस माइंड चेतन और अचेतन के बीच में एकाएक कोई चीज़ दिमाग में आई फिर भूल गई, या जो तंद्रा की अवस्था में जो आपके दिमाग में चल रहा होता है, जहाँ चीज़ें दिखती तो हैं पर धुंधली हैं, साफ़ नहीं, वो अवचेतन मन के बीच का है। और तीसरा है अचेतन मन, जो अनकॉन्शियस माइंड है, जो एक्चुअली आप अब जैसे साहित्यकार इसको कहता ही है, या युंग, जो कार्ल गुस्ताव युंग विचारक रहा है मनोविश्लेषणवाद का बहुत बड़ा, वो कहता है कि हम सब लोग जब सोते हैं तो ये बाहर की दुनिया हमारे लिए भ्रम है, इल्यूजन है, और जब सो के सपना देख रहे हैं उस समय वही रियल होता है, और जब जागते हैं तो दुनिया रियल लगती है और सपना अनरियल लगता है। तो कहता है कि पूरा जीवन इस रियल और अनरियल के बीच में ही घूमते घूमते हमारा बीतता है। रियल क्या है और अनरियल क्या है, इस चीज़ का तय कर पाना। जब सो रहे होते हैं हम और सपना देखते हैं तो वो रियल लगता है, और बाहर की दुनिया तब अनरियल है हमारे लिए, अन अवास्तविक है, गैर ज़रूरी है। तो ये जो चेतन, अवचेतन और अचेतन मन, ये जो मस्तिष्क के कार्य हैं, इनको ज़रूरी ज़रूरी जिसको कहा जाता है उपकरण, या इनको ज़रूरी रसद हमको अपनी भावनाओं से मिलती है और उन्हीं भावनाओं का जो सीट हृदय जिसको माना गया है, और इसीलिए कहा जाता है कि जिस व्यक्ति ने इसी मन को और अपने भावनाओं के बीच में सामंजस्य स्थापित कर लिया है, वही सहृदय है। आलोक जी, आप इस शब्द की प्रशंसा करेंगे, सहृदय किसको कहते हैं? वही तो है सहृदय, जिसने भावनाओं के ऊपर और अपने मन के ऊपर एक ऐसा सुंदर तालमेल स्थापित कर लिया है जो लय में है, जो एक गति में है, जो एक संगीत में है, जिसका एक समेकन इंटीग्रेशन हो गया है, वहाँ पर हमारा जो है वह सहृदयता ही स्पष्ट होती है।
सर अब क्योंकि हम हमारे साथ सर फिर दोबारा भी आएँगे, लेकिन सर एक इशिता सिंह है, बहुत चार बार वो बोल रही है कि मेरा प्रश्न ज़रूर ले लें सर से, और वो पूछ रही हैं please ask sir this question, आप आइडेंटिटी और डिजायर को मोहन राकेश के नाटकों में कैसे देखते हैं?
हम्म। हाँ। hmm. हम्म।
ये अंतिम क्वेश्चन है, इसके बाद हम क्वेश्चन नहीं लेंगे। सर से हम एक बार फिर मुखातिब होंगे, सर सत्ताईस को फिर आएँगे तो फिर हम क्वेश्चन पूछ लेंगे।
हाँ। हाँ।
लेकिन वो मोहन राकेश के नाटकों में डिजायर के बारे में पूछ रही है कि क्या देखते हैं सर आप उसके बारे में कि
हाँ। देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और मुझे अच्छा लगता कि हम एक गहन गोष्ठी में बैठ करके और मोहन राकेश के जो नाटक हैं आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे, इसके ऊपर विस्तार से चर्चा करते और मुझे बहुत इन चीज़ों ने प्रभावित किया है। और हालाँकि मैं साहित्य का संस्थागत विद्यार्थी कभी नहीं रहा, जो कुछ रहा वो अपने मन से अपनी जो आवारागर्दी है उसमें पढ़ने की या जो खालीपन है उसमें तलाशते रहे। आ, मैं मानता हूँ कि मोहन राकेश का जो पूरा लेखन है वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद उपजी हुई जो मानवीय त्रासदी थी, जिसमें अस्तित्ववाद, एग्जिस्टेंशियल थिंकिंग का चिंतन ज़बरदस्त रूप से आ, सामने उभर कर सामने आया था। और ख़ास तौर से जब आप हजारों और लाखों लोगों को मरते हुए अपने आसपास देखते हैं तो ये सहज रूप से स्वाभाविक प्रश्न मन में उठता है कि इस जीवन का मतलब क्या है और इस जीवन का अर्थ क्या है, इस जीवन की अर्थहीनता। अभी जो कुछ भी हो रहा है यह भी अर्थहीनता के इस प्रश्न को अपनी पूरी तीव्रता और अपने पूरी विशालता के साथ हमारे सामने खड़ा हो जाता है कि इसका अर्थ क्या है। मोहन राकेश में जो इच्छा है, मनुष्य की इच्छा है, तो ये जो इच्छा के बीच में जो द्वंद्व लगातार हमारा चलता रहता है, कुछ लोग कहते हैं कि इच्छाओं के ऊपर नियंत्रण ही आध्यात्म है, पर इच्छाओं का समाप्त हो जाना क्या जीवन का समाप्त हो जाना नहीं, मोक्ष की इच्छा भी तो आखिर एक तरह की इच्छा है। हम इस इच्छा से मुक्त हो जाएँ, यह मुक्त होने का जो भाव मन में है यह भी तो इच्छा से परे नहीं है।
मुक्ति की कामना भी तो एक तरह की इच्छा ही है तो क्या इच्छा ज़रूरी नहीं है हमने अपने आप को संचालन करने का? और जब हम अपनी इच्छाओं को लेकर के इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा व्यग्र और व्यथित हो जाते हैं तो प्रश्न इस बात का होता है कि फिर इन इच्छाओं के इर्द गिर्द घूमती हुई हमारी जो तौर तरीके हैं, उसमें हमारी पहचान क्या है? हमारी आइडेंटिटी क्या होगी? हमारी आइडेंटिटी किस तरह से होनी चाहिए? हमारी आइडेंटिटी क्या हमारे अपने निजी व्यक्तिगत गुणों, आचरणों और मूल्यों के आधार पर होनी चाहिए? क्या हमारी आइडेंटिटी जो सामूहिक रूप से हमारे ऊपर दी गई चीज़ें हैं कि हमारा लिंग ये है, हमारी जाति है, हमारा व्यवसाय ये है, हमारी व्यवस्था ये है, इसके आधार पर हमारी अस्मिता की पहचान होनी चाहिए। ये अपने आप में एक तरह का डायलेक्टिक, एक तरह का प्रश्न है और इन्हीं प्रश्नों को लेकर के हमें लगता है कि मोहन राग अस्तित्ववादी एग्जिस्टेंशियल थिंकिंग में, जिसमें कि नीचे और काफका और और वर्दाइमर और जो दूसरे सारे चिंतक और विचारक जिसमें बाद में सिमन दबुआ जिन्होंने काफ़ी कुछ किया, वो सारे लोग इसमें आते हैं, सारे के सारे एग्जिस्टेंशियल थिंकिंग के बीच में आते हैं। और इसमें जो फिलोसफिकल स्कूल ऑफ़ थॉट सबसे ज़्यादा प्रभावित किया वो है एडमंड हुसरल का फिनोमिनोलॉजिकल, जो ये कहता है कि आदमी और जानवर में मतलब आदमी के अस्तित्व में और जानवर के अस्तित्व में जो मूल फ़र्क होता है कि आदमी की ज़िंदगी में चीज़ें दो बार घटित होती हैं। एक बार उसके मन में घटित होती हैं और एक बार रियलिटी में घटित होती हैं। अगर मन में उसके घटित ना हो तो रियलिटी में घटित होने पर वो विश्वास ही नहीं करेगा। और ये मेंटली प्रोग्राम्ड एंटिटी है, मानसिक रूप से प्रोग्राम किया हुआ प्राणी है और जबकि जानवर बायोलॉजिकली प्रोग्राम्ड प्राणी है तो ये उसके बीच में मूल फ़र्क है, जो वो भी अस्तित्ववादी का है। तो मोहन राकेश की जो पूरी अवधारणा है वो मनुष्य के होने और उसके अर्थ मीनिंग ऑफ़ ए लाइफ और इसके ऊपर जो बहुत गहरा काम हुआ है वो है विक्टर फ्रैंकल का एक मनोवैज्ञानिक रहे हैं और जिन्होंने जो कंसंट्रेशन कैंप में बंद थे उस दौरान में, और उनका एक ही नारा था कि तुम मुझे मेरी शरीर को पीड़ा बहुत दे सकते हो, पर मुझसे खुश रहने की आज़ादी तुम छीन नहीं सकते हो। You cannot take away my power of happiness you can torture me you can kill my body but you cannot take away the desire to be happy तो ये ये चीज़ें जो हैं वो विचारकों में और चिंतकों में आई हुई
बहुत बहुत बढ़िया सर। मैं तो सर हमेशा से ही सर के जब चैम्बर में जाता हूँ और सर के साथ जब बैठता हूँ तो दो घंटे तीन घंटे पता ही नहीं चलता। हमेशा से ही सर को सुनना मुझे तो बहुत सुखद अनुभूति देता है और मुझे लग रहा है जिस तरह से कमेंट आए हैं, पार्टिसिपेंट ने लिखा है, उस तरह उनको भी बहुत आनंद आया है सर आपको सुनते हुए। और हम फिर सर आपको सुनना चाहेंगे। एक तो आपको देना ही है, यदि आप समय दें तो मोहन लोग कह रहे हैं कि मोहन राकेश वाला लेक्चर भी सर का करवा दें, तो यदि आप यदि आप कहें तो सर हम उसको भी कर लें।
हैं। नहीं अभी अगली बार करेंगे। मैं मैंने बहुत बहुत समय हो गया। मैंने विद्यार्थी जीवन में शोध कर रहा था पीएचडी और आज से करीब पैंतीस साल पहले तब मोहन राकेश को पढ़ा था।
जी सर।
तो मोहन राकेश को अभी मैंने इधर नहीं पढ़ा। अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं मोहन राकेश के लेखन को पढ़ करके और मैं अपनी तैयारी कर लूँगा, फिर मैं आपसे बात करूँगा, क्योंकि मैं जब साहित्य का विश्लेषण या साहित्य के एनालिसिस करते हैं और उसमें मैं चाहूँगा कि आप में से जो लोग इसमें इंटरेस्ट रखते हो मेरे साथ जुड़ सकते हैं तो मैं विमर्श विश्लेषण की एक मनोविज्ञान में बहुत स्थापित प्रविधि है, विमर्श विश्लेषण की, नैरेटिव एनालिसिस जिसको कहते हैं। तो नैरेटिव एनालिसिस पर मैंने पिछले आठ दस साल में थोड़ा अध्ययन किया है और थोड़ा लिखा है, थोड़ा छापा है। तो उस विधि का प्रयोग करके नैरेटिव एनालिसिस का हम जैसे अभी मैंने अपने स्टूडेंट्स को भी एक एक्सपेरिमेंट कराया प्रेमचंद की कहानियों का विश्लेषण कराकर, क्योंकि मेरी रुचि साहित्य में भी है और मनोविज्ञान में भी है, तो मनोवैज्ञानिक प्रविधियों का उपयोग करके साहित्य का विश्लेषण एक वैज्ञानिक ढंग से कैसे किया जाए कि एक साहित्यकार व्यक्ति से समष्ट की, वो वृतांत व्यक्ति का दे रहा है पर यात्रा पूरे ब्रह्मांड की करा रहा है, इस कला को कैसे समझा जाए और कैसे इसको सब लोगों के लिए उपलब्ध कराया जाए, ये प्रयास हम कर सकते हैं।
सर
तो समय दीजिएगा। तो मोहन राकेश के आ, काम का, उनके नाटकों का हम एक विमर्श विश्लेषण ज़रूर करना चाहेंगे।
सर आप जब कहेंगे आपके ऊपर है सर। अभी आप सत्ताईस को तो हमारे साथ मिल ही रहे हैं, सत्ताईस का आपने बोला हुआ है सर।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म, हम्म।
उसके अलावा भी यदि आप हमें समय देंगे तो कि आपको मैं बार बार कहता हूँ, मैं बहुत अपना
नहीं, उसके अगर आप लोग तैयार हो तो एक दो लोग मिल करके हम लोग बहुत अच्छा लेख और बहुत अच्छा राइटिंग का काम कर सकते हैं, जो साहित्य में नहीं हुआ, मनोविज्ञान में भी नहीं हुआ।
जी सर, तो सर आप जैसा कहें, हम तो सर हमेशा से आप जैसा आप आदेश करेंगे हम सुनने को तैयार हैं सर।
चलिए
तो आपको मतलब मैं तो, मेरे लिए तो कोई निशब्द है, मैं मैं कुछ बोलता ही नहीं हूँ सर, आपको सुनने के बाद मैं कुछ बोल ही नहीं सकता।
जी जी।
मधु मैम आप ही धन्यवाद दीजिए, क्योंकि मैं सर को धन्यवाद भी नहीं देता। सर का इतना स्नेह मेरे ऊपर है, सर का इतना प्यार है कि मैं, मेरे लिए तो कोई शब्द नहीं है सर के लिए।
<laughs> हाँ। तो आलोक जी, सारा स्नेह आप ही पर सर ने लुटा दिया या हमारे लिए भी शेष रखा है सर?
नहीं नहीं, सबके लिए।
हाँ, सर सर आपके स्नेह के लिए तो हम भी अभिलाषी हैं और हम चाहेंगे कि हमारे जितने भी प्रतिभागी हैं, जो स्नेहाशीष, जो आशीर्वचन आज आपने हम लोगों को दिया है, उससे सभी लाभान्वित हुए होंगे।
अब जी।
और सर आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से साहित्य और मनोविज्ञान का जो अंतः संबंध है उसे हमें बताया, और साथ में कमलेश्वर जी का और आपने जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उसके बाद की जो सीमाएँ थी और जो, जो वातावरण हमारा निर्मित हो रहा था और उसकी परिकल्पना के साथ में मोहन राकेश के नाटकों में जो अस्तित्ववाद की बात आपने कही सर, वो आज के सिनेरियो में भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
और तो आपका सर बहुत बहुत धन्यवाद। सर एक बात मेरे मन में भी, मैंने भी द्वंद्व पे कुछ दो पंक्तियाँ लिखी थी कि अंतर द्वंद्व से लड़ता मनुष्य, अंतर द्वंद्व से लड़ता मनुष्य मंजिल पा गया था फिर भी द्वंद्व, फिर भी द्वंद्व।
क्या बात, बहुत ही बढ़िया,
बहुत बढ़िया मधु मैम, आपका भी बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया।
आ, निराधार नहीं है द्वंद्व, सोच का आधार है।
बहुत बढ़िया।
हम्म।
निराधार नहीं है द्वंद्व, सोच का आधार है, न कोई इसके आर और न कोई पार है। तो तो ये सर था।
बहुत ही बढ़िया।
और मुझे सर, मैंने मोहन राकेश को काफ़ी पढ़ा है और मेरा काम भी है मोहन राकेश पर।
हम्म।
सर मैं आज जुड़ना चाहूँगी और काम करना चाहूँगी।
बहुत बढ़िया। हम्म।
और सर जो आपने मन की जो अवस्थाएँ बताई और इड ईगो और सुपर ईगो, जो इदम अहम और अत्यहम की जो बात होती है मनोविश्लेषणवाद में, उसके बारे में, और चेतन अचेतन और अवचेतन मन की जो स्थितियाँ हमें बताई, मुझे लगता है सभी प्रतिभागियों ने बहुत ध्यान से सुना है और बहुत सारे प्रश्न मन को लेकर के उनके सामने आए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे लगता है आज सर ने हम सबके मनों की मरम्मत जो की है उसके लिए सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म।
और सर हम चाहेंगे आगे भी आप जुड़ें और आपका सर दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और सर हमारे ऊपर भी अपना स्नेहाशीष जो है वो बनाए रखिए सर। नमस्कार।
आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
सर का स्नेह सबके ऊपर है मधु मैम, ऐसा नहीं है
हम्म।
जी।
क्योंकि मैं जाके सर के चैम्बर में बैठ जाता हूँ, उसके बाद
नहीं, ऐसा आलोक जी के बोलने से लग रहा था एकाधिकार कर लिया सर।
मैं चैम्बर में बैठ जाता हूँ, इसलिए
अभी हमें अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस लगने लगी ना सर, अस्तित्व अपना
बिल्कुल नहीं मैम,
नहीं।
खतरे में।
बिल्कुल सर बट वृक्ष हैं और जो बट वृक्ष के नीचे जाके जो भी बैठता है सबको छां मिलता है, बस बैठने की आवश्यकता है।
हाँ, हाँ, ठीक।
तो सर आपका सर आपका दिल से धन्यवाद। सुनील सर जुड़े हुए हैं, सुनील सर ने भी बहुत बढ़िया व्याख्यान दिया। आप
मैंने सुना सुनील का बहुत अच्छा भाषण, बहुत अच्छा लगा, बहुत, बहुत अच्छी धार है उनकी भाषा में भी और अभिव्यक्ति में भी।
हाँ सर, सुनील सर ने भी बहुत बढ़िया व्याख्यान दिया। अब मुझे लगता है और जिस तरह से पार्टिसिपेंट ने कमेंट दिया सर, मैं तीन तीन सौ छत्तीस लोगों ने मतलब वो कहा आपके बारे में कि बहुत बढ़िया सर बोल रहे हैं और आगे भी किया जाए, तो हम लोग आगे भी जुड़ेंगे और फिर हम लोग अब नए सेशन के साथ ढाई बजे मिलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक,
Thank you sir, thank you Sunil sir.
thank you, thank you.
Okay.
अच्छा, नमस्कार।
Thank you.
धन्यवाद, धन्यवाद।